हलो फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे नेकलेस सेट नेकलेस सेट के लिए आज हम नेकलेस बनाना दिखाएंगे इसके लिए हमें चाहिए क्रोचेट ट्रेड एंकर का ट्रेड हाई ये नमबर एइट हमें चाहिए हमें चाहिए हमें चाहिए हमें चाहिए इस तरह के कैप स्मॉल साइज के कैप हमें चाहिए जंप रिंग गुंगरू इस तरह के पर्ल स्टार्च तो चलिए फ्रेंट्स इसे हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले एक रिंग बनाएंगे रिंग बन गई चेन वन इस रिंग में हम सिंगल क्रोशे बनाएंगे 1 स्टार्च, 2 स्टार्च, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, स्रिंग को खिचके से टाइट करेंगे फर्स्ट वली स्टीच में यहां स्लिव स्टीच लगाएंगे चेन वन स्टीच में टू सिंगल क्रोशे बनाएंगे वन सिंगल क्रोशे टू सिंगल क्रोशे बनाएंगे वन सिंगल क्रोशे टू सिंगल क्रोशे नेक्स्ट स्टीच में टू सिंगल क्रोशे नेक्स्ट टू सिंगल क्रोशे, स्टीच में टू सिंगल क्रोशे बनाएंगे इस तरह से तरह राओंड को कंप्रित करेंगे हैंड मैंने कंप्रिट है राओंड आप हम यहां फरस्ट वाली स्टीज में स्लिव स्टीज लगाएंगे चेैन मॉन सेम स्टीज में नेक्स्ट स्टीच में वण्सिंगल क्रोशे, नेक्स्ट उन्सिंगल क्रोशे, स्तरा इस राउंड को कम्पलीट करेंगे। फर्स्ट वर स्टीच में यहां स्लिव स्टीच लगाएंगे कम्प्लीट है राउंड नेक्स्ट चेन वन सेम स्टीच में तू सिंगल क्रोशे बनाएंगे तू सिंगल क्रोशे नेक्स्ट स्टीच में वन सिंगल क्रोशे next stitch में 2 single crochet next stitch में 1 single crochet next stitch में 2 single crochet next 1 single crochet next 2 single crochet इस तरह इस राउंड को कम्प्लिट करेंगे फर्स्ट वाले स्टीच में स्लिव स्टीच लगाएंगे कम्प्लिट है राउंड next, chain 1 same stitch में 1 सिंगल क्रोशे बनाएंगे next, stitch में 1 सिंगल क्रोशे next, 1 सिंगल क्रोशे next one single crochet next one single crochet next one single crochet इस तरह surround को complete करेंगे friends first one stitch में sliver stitch लगाएंगे next two chain one two same stitch में one half double crochet बनाएंगे next two chain one two skip one single crochet next single crochet में one half double crochet बनाएंगे इसे complete नहीं करना है साथ में same stitch में हम फिर से one half double crochet बनाएंगे इस तरह से इसको एक धागा में लेंगे ऐसे इस तरह से हमें stitch लगाना है next two chain one two skip one single crochet next single crochet में साथ में हम two half double crochet बनाएंगे same stitch में same stitch में one half double crochet next same stitch में one half double crochet इसको साथ में एक चेन में लेंगे next one two chain skip one single crochet next single crochet में two half double crochet साथ में बनाएंगे इसको एक चेन में लेंगे next two chain one two skip one single crochet next single crochet में two half double crochet साथ में बनाएंगे इसको एक चेन में लेंगे next two chain इस तरह इस राउंड को कम्प्लीट करेंगे friends two chain हमने बना लिए next यहाँ slip stitch लगाएंगे next इस गैप में हम डबल क्रोशे बनाएंगे one डबल क्रोशे two डबल क्रोशे three डबल क्रोशे four डबल क्रोशे यहाँ two half डबल क्रोशे हमने बनाएं इसके उपर इस चेन में slip stitch लगाएंगे next इस गैप में फिर से हम बनाएंगे four डबल क्रोशे one डबल क्रोशे two डबल क्रोशे three डबल क्रोशे four डबल क्रोशे यहाँ two half डबल क्रोशे के उपर इस चेन में slip stitch लगाएंगे next वाली गैप में four डबल क्रोशे बनाएंगे one डबल क्रोशे two double क्रोशे three double क्रोशे four double क्रोशे two double क्रोशे के उपर अब स्टेन में स्थीँ स्रिव श्रीच लगाएंगे इस तरह इस राउंड को कंप्लीट करेंगे फ्रेंटस कंप्लीट है ये अब यहां english ज्शीड में स्थीज लगाएंगे स्थ्ट को यहां से कट कर लेंगे इस तरह से बना लेना है फ्रेंट्स अब हम इसमें स्टार्स लगाएंगे बैक साइड में हमें स्टार्स अप्लाई करना है स्टार्स लेना है इस तरह बैक साइड में हम अप्लाई करेंगे से बॉर्डर में लगाएंगे अब इसको इस तरह से सिधा कर लेंगे इसे हम ड्राइ होने के लिए से उड़ देंगे फ्रेंड्स इस तरह से हमें थ्री पीशेस बना लेना है सेम साइज में फ्रेंड्स नेक्स्ट हम फिप्टी चेन बनाएंगे अब यहां थ्री चेन बनाएंगे वन तू थ्री फिप्टी चेन एक्स्टर थ्री चेन थ्री चेन यानि वन डबल क्रोशे फोर्थ नमबर वाली चेन में हम डबल क्रोशे बनाएंगे नेक्स्ट फ़ली स्टीच में डबल क्रोशे नेक्स्ट स्टीच में डबल क्रोशे इस तरह फिप्टी डबल क्रोशे चेन में हम बनाएंगे फ्रेंट्स 49 डबल क्रोशे हमने बना दिये नेक्स्ट थ्रीचेन बनाएंगे यहां लास्ट चेन में स्लीव इस्टिच लगाएंगे नेक्स्ट थ्रीचेन बनाएंगे वन तू त्री अब फर्स्ट वली स्टिच छोड़ देंगे यहां सेकंड स्टिच में फिर से हम डबल क्रोशे बनाएंगे नेक्स्ट स्टिच में डबल क्रोशे नेक्स्ट स्टिच में डबल क्रोशे next stitch में double crochet इस तरह से इस line को पूरा करेंगे friends last हमें है 3 chain बनाएंगे फिर से 1, 2, 3 first stitch में है slip stitch लगाएंगे straight को यहां से cut करेंगे देखिए friends इस तरह से belt बना लेना है friends अब हम इसको fold करेंगे equal करना है middle है यहां इसमें हम glue लगाएंगे next इसके उपर इसके middle में इसको रखेंगे और इस तरह से इसके उपर इसे चिपका देंगे इसके यहां पैटल्स मिडिल में होना चाहिए इस तरह से इधर भी इसे हम रखेंगे इसे प्रेस करेंगे चिपका देंगे next यहां बेल्ट में थोड़ी सी और गुलू लगाएंगे हम इस तरह से चिपका देंगे इसे इस साइड में हम इसी तरह गुलू लगाएंगे और इसको मिडिल में इस तरह से चिपका देंगे इस तरह से चिपका लेना है next त्रेड को यहां इसके ऊपर चिपका देंगे extra thread है इसे हम इहां से कट करेंगे इसमें गूलू लगाएंगे यहां से पेटल्स में लगाएंगे मेरिल में लगा लेंगे नेक्स्ट इसके ऊपर से हम इस तरह से चिपका देंगे ऐसे इधार भी हम और एक पीश इसी तरह ऐसे चिपकाएंगे अब हम इसमें इस कैप को लगाएंगे इसके ऊपर इस तरह से यहाँ गुलू लगाएंगे बॉर्डर में गुलू लगाना है इसके ऊपर से चिपका देंगे प्रेस करेंगे इसमें भी गुलू लगाएंगे बॉर्डर में और मेडिल में इसे चिपका देंगे इसमें भी गुलू लगाएंगे मेडिल में इस तरह से चिपका देंगे स्मॉल साइज के कैप लेना है इसमें गुलू लगाएंगे मेडिल में बेल्ट के उपर इस तरह से चिपका देंगे ऐसे यहां भी हम कैप लगाएंगे इस तरह से गुलू लगा लेंगे पहले नेक्स्ट बेल्ट के उपर इसको इस तरह मेडिल में चिपका देंगे ऐसे अब हम इसे ड्राइ होने के लिए छोड़ेंगे अब हम इसमें हैंगिंग लगाएंगे जम रिंग लेना है इसे खोलेंगे यहां भूंगरू डालेंगे मेडिल में यहां इस पैटल में इस तरह से इसे डालेंगे इसको इहां से बंद करेंगे इस तरह से नेक्स्ट फिर से जम्प लिंग लेंगे इस रिंग में भूंगरू डालेंगे इसके पास इस पैटल में रिंग डालेंगे इसको हम इहां से बंद करेंगे इधर भी हम हैंगिंग लगाएंगे इसको खोलेंगे इस तरह घूंगरू डालेंगे नेक्स्ट वाली पैटल्स में यहां मिडिल में इस तरह से रिंग डालेंगे इसको इहां से बंद करेंगे देखिए फ्रेंट्स इस तरह से हैंगिंग लगाएंगे इसमें भी और इसमें भी इस तरह से घूंगरू लगा लेना हैं एंगिंग नेक्स्ट फिर से जंप रिंग लेंगे इसमें घूंगरू डालेंगे इस बेल्ट में मिडिल में यहां इसे डालेंगे कि इसको यहां से बंद करेंगे और एक जंप रिंग लेंगे इसे भी खोलेंगे इसमें घुंगरू डालेंगे और यहां मेडिल में इसे भी लगा लेंगे कि इसको यहां से बंद करेंगे इसे देखिए फ्रेंट्स इस तरह से हमने लगा लिए फ्रेंट्स आप चाहे तो इसके उपर फोल्स है इसमें आप स्टोन भी लगा सकते हैं बीट्स भी लगा सकते हैं इसमें हम स्मॉल साइज के बीट्स लगा लेंगे फ्रेंट्स अब हम यहां ग्लू लगाएंगे इसके उपर स्मॉल साइज के इस तरह के बीट्स डालेंगे गोल्डन बीट्स है यह इसमें भी हम ग्लू लगाएंगे और इसके उपर बीट्स तरह से डालेंगे देखे फ्रेंट्स डिजाइन कम्प्लीट है अब हम इसमें बैक के लिए लेस लगाएंगे बैक लेस लगाना है हमें देखे प्रेंट्स तब हम ट्रेड को डबल करेंगे यहां नॉट लगाएंगे अब चेन बनाएंगे इस त्रेड से extra thread है यह, इसे हम छोड़ देंगे, chain, extra thread लिया है, यहां इस तरह, needle के उपर से रखेंगे, chain बनाएंगे, needle के उपर इस तरह डालेंगे, फिर से हम, chain बनाएंगे, needle के उपर डालेंगे, chain बनाएंगे, double, दबल, चेन हमें बनाना है, उस तरह से बना लेङगे, प्रेट को नेडिल के उपर डालना है, चेन बनाना है, इस तरह से हम इसे कम्प्रीट करेंगे, friends इस तरह से chain बना लेना है double chain आपको जितना चाहिए इसके length में आपको बना लेना है इस तरह two pieces बनाना है हमने इस तरह से बना लिये है friends अब हम दोनों को साथ में इस तरह से पकड़ेंगे इस तरह equal करके next इसमें spurl में से हम डालेंगे ऐसे इस तरह से डाल लेंगे next इसमें हम यहां थोड़ी सी glue लगाएंगे इसको इस तरह से चिपका देंगे next हम tassel बनाएंगे thread को इस तरह से पकड़ेंगे finger में घुमाएंगे इस तरह 36 times इस तरह घुमा लेंगे thread को इहां से cut कर लेंगे next इसको इहां से equal करके हम cut करेंगे अब इसको इस तरह से middle में डालेंगे इस तरह से में डालना है trade लेंगे फिर से इसके साथ हम इसे बन लेंगे इस तरह से भुमाना है रोल करना इस तरह thread को tight करके हमें इहां बनादना है इससे अब यहां glue लगाएंगे straight को अच्छी तरह है हां चिपका देंगे इसको यहां से cut करेंगे friends, next यहां इस तरह से बन लेंगे thread tight करके हमें यहां भी बन लेना है thread ऐसे glue लगाएंगे इसको हम इस तरह से चिपका देंगे extra thread है इसे हम cut करेंगे tassel को equal करके हमें यहां से cut कर लेंगे thread को friends, अब हम इस लेस में jump ring डालेंगे यहां jump ring डालना है हमें friends, अब हम यहां spattles में jump ring डालेंगे ऐसे फिर इसको इस तरह back side में लेके आएंगे stitch लेंगे अब इसको इहां से बंद कर लेंगे इस तरह से डालना है हमें jump ring इधर भी हम इस तरह jump ring डालेंगे lace में jump ring डालेंगे और इधर भी इस तरह लगा लेंगे देखिए friends इस तरह से दोनों side में jump ring लगा लेना है lace लगा लिए अब ये complete है बोस्ति टूό थे दोंड है अब लगा ले डालेंगे इस घज से इस ःश्चश्डिक । अब बमार्भा लाब दोनी में झाल झाल